हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और JUSTEV के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों फाइनली ओला स्कूटर इंडिया में ऑफिशियली अनवील हो गया है। Beautiful design and a lot of technology embedded in it. Ola ने यहां पर सबसे पहले तो लॉन्च इवेंट में शोकेस किया अपना मैन्युफैक्चरिंग सेटअप, जो है उनका बड़ा सा एक फैक्ट्री सेटअप, जहां पर उनका टारगेट है कि millions of vehicles, millions of scooters would be manufactured from there and definitely India में गाड़ी बन रही है, जो एक बहुत ही अच्छी बात है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कंप्लीट डिटेल्स इनके दोनों वेरिएंट्स के बारे में, जिसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि भाई आपको ये गाड़ी लेनी है या नहीं है। Let's get started with the Ola's scooters complete details. दोस्तों यहां पर सबसे पहली बात तो गाड़ी के अंदर अगर हम बात करते हैं पिकअप की, तो 0 to 40 की स्पीड आपको मिल जाएगी सिर्फ 3 सेकंड्स में। 0 to 60 की स्पीड 5 सेकंड्स में। हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं स्कूटर की and not a car. Top speed 115 kilometre, मतलब 50, 60, 70 किलोमीटर की टॉप स्पीड भूल जाइए। इलेक्ट्रिक व्हीकल में आपको मिल रही है बहुत ही crazy top speed. Range 181 kilometre की range in a single charge, कोई बैटरी निकालने की जरूरत नहीं है। सिंगल चार्ज में 181 किलोमीटर, मतलब आप कहीं पर भी सिटी में टेंशन फ्री घूम के आ सकते हो। और व्हीकल में मिलेंगे आपको 3 मोड्स, Normal, Sports और Hyper. अब अगर हम बात करते हैं बैटरी की, तो 3.92 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, जहां पर अगर आप आपके घर में होम पोर्टेबल चार्जर यूज करते हो तो 750 वॉट का पोर्टेबल चार्जर है, जिससे आप 6 घंटे में इसकी बैटरी को चार्ज कर पाओगे। इन शॉर्ट, रात में लगा दीजिए, सुबह में अपनी गाड़ी को चार्जिंग से निकालिए and you are good to go for 180 kilometres. Ola का हाइपर चार्जर है, मतलब कहीं सिटी में कहीं आप अटक गए, आपको लगता है कि भाई बैटरी कम है, then you can just go there. 18 minutes में 50% चार्जिंग, मतलब 18 minute, which is nothing compare to the 1 hour 2 hours जो जनरली दूसरे गाड़ियों को लगती है। 18 मिनट्स is nothing. And उसी के साथ साथ व्हीकल के अंदर आपको मिलता है रिवर्स मोड, मतलब आप कहीं पर रिवर्स लेना चाहते हो व्हीकल को, जस्ट बटन दबाइए और गाड़ी रिवर्स चली जाएगी। हिली रोड्स के ऊपर अगर आप जाते हो तो यहाँ पर हिल होल्ड का भी फीचर मिलता है, which is kind of interesting. लेकिन क्रूज मोड मिलता है जो हमें देखने मिलता है नॉर्मली 4 व्हीलर कार्स के अंदर, वही फीचर हमें इस बाइक के अंदर मिल जाता है। सो let's say आप किसी रोड के ऊपर जा रहे हो, आपको पता है कि भाई कॉन्स्टेंटली 40 या 50 की स्पीड मुझे जानी है, तो you don't have to continuously keep accelerating, cruise mode set कर दीजिए एंड एंजॉय the drive. उसी के साथ साथ बिल्ट इन स्पीकर्स भी आपको मिल जाते हैं। अगर हम बात कर रहे हैं स्पीकर्स की, तो यहाँ पर डिस्प्ले की बात होती है और इस डिवाइस के अंदर आपको मिलता है 7 इंचेस का shatter proof touch screen display, जिसके अंदर आपको विजेट्स भी मिलेंगे, मतलब आपके स्मार्टफोन की तरफ विजेट्स रहेंगे और the whole display setup is working based on octa core processor 3 GB RAM के साथ। Now that's quite interesting. और उसी के साथ साथ व्हीकल के अंदर है प्रॉक्सिमिटी अनलॉक का फीचर, मतलब जब आप गाड़ी के नजदीक जाओगे वो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगी, जब आप दूर जाओगे तो लॉक हो जाएगी। और उसी के साथ साथ आपके स्मार्टफोन से भी आप इसको लॉक कर सकते हो और obviously with a key you can also do that.
यहाँ पर व्हीकल के अंदर आपको कुछ कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस मिलते हैं, प्लस कुछ साउंड के मोड्स मिलते हैं। मतलब पर्सनल चॉइस के हिसाब से आप अपने मूड्स के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं और उस हिसाब से गाड़ी में से आवाज़ आएगी, क्योंकि नॉर्मल पेट्रोल की तरह तो यहाँ पर कोई गाड़ी से आवाज़ आती नहीं है। But then you can customize and you can have your personal favourite sound as the actual vehicle sound. इसके बाद दोस्तों गाड़ी के अंदर आपको मिलते हैं यूजर प्रोफाइल्स। अगर आप आपके फैमिली में गाड़ी चलाते हो, so let's say you, your wife, your brother, your sister, सब लोग गाड़ी चला रहे हो तो आप इसके अंदर प्रोफाइल्स बना सकते हो। और उसी के साथ साथ अगर आप इस गाड़ी को किसी वैलेट को दे रहे हो, किसी को सर्विसिंग के दे रहे हो, तो ये सब चीज़ें उसके अंदर आप सेट कर सकते हो, जिसके बाद आप रिमोटली ट्रैक कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो व्हीकल को और उसको लॉक भी कर सकते हो। या फिर कहीं आप गए हो, किसी को गाड़ी देते हो, बोलते हो कि भाई मैं यहीं पर जाके आता हूँ, तो you can just set a range कि भाई 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर से ज़्यादा वो गाड़ी को लेके नहीं जा पाएगा। So basically it's all security parameters जो आपको मिल जाएंगे। प्लस उसी के साथ साथ वॉइस कंट्रोल का भी फीचर मिल जाता है, जहां पर आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, नेविगेशन यूज कर सकते हो, इनफैक्ट कॉल्स भी आंसर कर सकते हो ऑन your vehicle. अब यहाँ पर ओला ने 2 स्कूटर्स लॉन्च किए हैं, basically S1 and S1 Pro। अब Pro is for someone who needs a longer range. वैसे इन शॉर्ट टर्म्स S1 के अंदर आपको मिलता है 90 किलोमीटर का top speed, which is also pretty good अगर आप एक सिंगल ड्राइवर हो, and I think that should be good enough with a range of 121 kilometres. S1 Pro for someone who needs a higher top speed, who needs a bigger range, तो 115 किलोमीटर की टॉप स्पीड मिलती है, 181 किलोमीटर का रेंज है और उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा एक हाइपर मोड मिल जाता है। नॉर्मल S1 के अंदर नॉर्मल स्पोर्ट मोड मिल जाते हैं, यहां पर आपको नॉर्मल स्पोर्ट्स और हाइपर मोड। अब चलिए हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट एरिया की, जो है प्राइसिंग। S1 की प्राइसिंग है 99,999 rupees including the FAME 2 subsidy, और उसके अलावा यहां पर स्टेट की सब्सिडीज भी आपको मिल जाती है। यहां पर S1 Pro की प्राइसिंग है 1,29,999 रुपीज, जो आपको मिलती है FAME 2 subsidy के साथ, और इसके अलावा आपको स्टेट से भी सब्सिडी मिल जाएगी। हालांकि आपको दिल्ली, गुजरात में काफ़ी कम प्राइस पे ये व्हीकल मिल जाएगी क्योंकि वहां पर ऑलरेडी सब्सिडीज अवेलेबल है। But then definitely you can take a look at the prices mention on the screen, जिसके हिसाब से आपको डिटेल्स मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर गुजरात में इसकी प्राइसिंग शुरू होती है 79,999, which is like just 80,000 rupees and that goes up to 99,999। वहीं पर अगर हम बात करते हैं S1 Pro की, तो वो भी आपको गुजरात में मिल जाएगा करीब 1,10,000 रुपए, हालांकि दूसरे स्टेट्स में मिलेगी आपको ये गाड़ी 1,30,000 रुपए के प्राइस पॉइंट के ऊपर। So as simple as that, depending on all the subsidies आपको ये व्हीकल मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं EMI की, तो आपको येस EMI का भी ऑप्शन मिल जाता है, और अगर आपने इस व्हीकल को रिजर्व कर दिया है तो सितंबर 8 को ये अवेलेबल हो जाएगी परचेज करने के लिए, जिसके बाद डिलीवरी शुरू होंगी अक्टूबर के महीने में। आपको सिर्फ 500 रुपये देने हैं और आपकी बुकिंग हो जाएगी कंप्लीट। अब दोस्तों ये था कंप्लीट वीडियो आज के अनाउंसमेंट को लेकर। आप क्या जानना चाहते हो स्पेसिफिकली वो नीचे कमेंट करके बता दीजिए और मैं उसी के ऊपर एक नया वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर कर दूंगा। That's it दोस्तों, ये था काफी इंटरेस्टिंग, काफी एक्साइटिंग अनाउंसमेंट ओला स्कूटर की तरफ से, because I am looking forward to them, because They are really going for mass manufacturing and offering these vehicles at a very good price point, which is something we all looked forward to. तो ये था complete announcement Ola electric scooter का। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, JUSTEV को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, और मैं आपसे मिलता हूं हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।